नवस्कार दोस्तों, Welcome to my channel, तो आप लोग देख सकते हैं, आज मेरे पास एक LED TV आया है, Chinese LED TV और इस LED TV में जो problem है, यह extend by problem है, और यह extend by problem से यह release नहीं हो रहा है, और यह TV चालू नहीं हो रहा है, तो पेले इसको connect करके चला के आप लोग के सामने दिखाते हैं, देख सकते हैं, इसका adapter यहां पर लगा हुआ है, और अभी इसमें हम power का जो connector है, इसको लगाएंगे, और ध्यान देजिए यहां पर इसका power light है, ठीक है, तो यहां पर हम connect कर देए, देखिए, इसका power का LED है, यह glow हो चुका है, और हलाकि यह इसका power button है, power button प्रेस करने पर भी यह on नहीं हो है, ठीक है, ठीक है, लेख सकते हैं, यह इसका remote है, इसको जैसे हम प्रेस कर रहे है, यह on नहीं हो रहा है, वहालाकि my race का remote भी सभी है, अब लोगों को SamoNry दिख्याते हैं, देखिए, देकिए, remote वी इसका सही है, लेकिन यह on हो रहा है, तो चलिए, इसको खौल के दिखात लुए अगर फूर्बरा बॉल नहीं आएगा तो भी यह दिक्केत होगा जो देख सकते हैं फूर्बरा बॉल यह आ रहा है ऌके तो इसको हम खुल कर दिखाते हैं तो पीचे से इसका जो अब इसको साइड में रखते हैं अभी दिखिए जो मैंने कनेक्टर था ये मैंने सारे निक्याल दिये अभी इसका जो फोल्टेज है वोल्टेज अब लोग के सामने चेक करके दिखाते हैं किस वज़े से ये स्टेंडबाय प्रॉब्लम से रिलिज नहीं होता है इसका मेंली अब मल्ड्म हैं जैसा कि यक हो गया है तो आफस आफोल का दिक्कत होगा तो भी स्रीम्त करें नहीं होगा अगर कुछी बंटेज का कुछ मेंशीं हो होता तो भी इस पेस्टेंडबाय नहीं होगा तो पहले on को ऐंगे करके देखेंगे अगर फोल्टेज तारे कुछ हो के हैं तो इसका सॉफ्ट्यर करके देख लेंगे वार फिर से पावर है लेकिन यह और नहीं हो रहा है तो माल्टीमिटर को हम इसके चेक करेंगे पहले इसका कोईल से इसका भोल्टी चेक कर लेंगे यह पर नेगटिव मिल जाएगा मुझे इस पॉइंट से इस कोईल फे 5 वोल्ट इसका लपे पॉइंट वण ओके अभी देखिए यहां पर एक रिगलोटर लगा हुआ है यह टीपिल वान का टीपिल वान एट का जो रिगलोटर है यह डूएल रिगुलेटर है यहां पर इसका जो दो पिन इदर से जो आउट है इसमें 3.3 आउट होगा और इस पर 1.8 आउट होगा 3.3 की जगह 3.85 आ रहा है अब इसमें इस दोनों पिन में यहां पर देखिए 1.7 आ रहा है जो कि यहां पर 1.8 वोल्ट आना चाहिए था और आपको दो तिन जगह आपको देख लेना है यहां पर जो इसका बाइस का जो आईसी है उसका एट नमबर पिन पर 3.3 आना चाहिए अब भी आ रहा है था तो इसका जो रेगुलेटर है यह टो हालागी मेरे पास Oxe any Robber नहीं है इसके जेगा मैं दूसरा जिए लगांगा कि दिखांवा देख सकते हैं यह टिफिल वान Minute के जो रेगुलेटर है अब लोग दिख्या देते हैं देख सकते हैं यह रेगुलूटर है तो रेगुलूटर को हम पहले खोल लेंगे खोल के दिख्या तो यह अगर आइडम से ओपन हो जाएगा तो ठीक है नहीं तो इसको हम बोलवार से इसको निकालेंगे अब इससे पहले आपर कुरूल लेते हैं तकि क्ली करने में आसानी होगा थे कहां थैड़ को खोल जाके के दिख्या एंप देख सकते हैं है इसको अब इसको साइड में कर देंगे और रेगुलूटर है रेगुलूटर को इसको खोल के देखते हैं हुआ जो पृइज सब्लाइं तो और नंद नंद वाई से थोरा से रिक्षि होने लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम होता है कि जब आप सोल्डर में इसको ओपन करेंगे तो इसका जो आजू वजू में जो कंपनेंट है वो निकाल जाता है तो आपको ध्यान से खोलना है और लगाना है हाला कि मेरा तो मैं बहुत स्टैप का काम कर चुका हूं तो इसलिए मेरा कुछ दिक्कत नहीं होता है लेकिन आप जब लग करेंगे तब ध्यान से कीजिए नहीं तो यह आज वजू में इसका जो कंपनेंट है यह खराफ हो जाएगा इक सोरी खराफ तो नहीं होगा यह मिसिं इसको साफ करें देख सकते हैं कि इसका रिग लोटर रहें है अगया अब यह दिक्लियार नहीं हा रहा है बाद में हम दिखांग इसको साफ सुत्रा करके अभी में क्या करेंगे अब इस पर हम यह तो मेरा डूएल रेगुलेटर है और डूएल रेगुलेटर अभी मेरे पास नहीं है तो मैं डूएल रेगुलेटर के लिए यह जो है DC to DC IC जो है क्या बोलते हैं आप लोग देख सकते हैं यहां पर आपको हार टाइप का फोल्टेज मिल जाता है इस टाइप का बोर्ड में देख सकते हैं जैसा कि हो गया 1.8, 1.5, 2.5, 3.35 वोल्ट तो मुझे यहां पर 3.3 और 1.8 दोनों चाहिए तो मैं इस दोनों को सोल्डर करके दिखाता हूं आगे तो देख सकते हैं यह दोनों मैंने सोल्डर कर लिया अभी इस पर देखेंगे देखें एक हमने किया है 3.3 वोल्ट पर और एक हमने किया है 1.8 वोल्ट पर देख सकते हैं कि देख सकते हैं दोनों लाका दिया अभी इस पर 12 वोल्ट अप्लाई देंगे तो यहां से हम बारा बूल ले लेंगे अब यहां से ग्राउंड ले लेंगे इसके जो ग्राउंड है इसको जोडते हैं इसके बाद इसके बारा बॉल्ट इंपूट से बारा बॉल्ट ले लेंगे तो यह हो गया मेरा डूयर रेगुलेटर अभी इसको साइड में रखते हैं अभी देखते हैं कि बोर्ड मेरा चालू हो रहा है कि नहीं ठीक है इसके लाइट जल रहा है क्लियर नहीं दिख रहा है देखें और अभी इस पर हम आप लोग को चेकर के भी दिखा देते हैं इस्तेजिवां इसका इसे में पॉटक इंजिक्ट करेंगे और देखते हैं क्या हो रहा है देखे जैसेर इसने पाउर करेटे कर दिया इस्का जो लाइट है यह जफय invoke तो अभी हम लोग के समर्साम ने फैनल लगा िसके दिखा हैं तो इसको भी साइड में कर देते हैं और पेनल को लगा के दिखाते हैं और रहा है कि नहीं तो इसको फिर से बंद कर देते हैं एक बार फिर से बंद कर दिया अभी पेनल लगा के दिखाते हैं तो पिनेल का कनेक्शन हम यह से लगाएंगे इसका जो बैग लाइट के जोड़ देंगे इस साइड से देखें यहां पर बैग लाइट के यह इसका कनेक्शन है अभी इसको थोड़ा से साइड कर लेते हैं और देखते हैं कि इसमें चल रहा है कि नहीं चल रहा है ठीक है इसका पावार बॉटन ओन करते हैं अब कर दिया इसका पावार बॉटन का जो एलीड है यहां पर देख सकते हैं और अभी इसको हम पावार प्रेस करके स्टेंडबाई से रिलीज करेंगे पावार बॉटन प्रेस कर दिया है इस्टेंडबाई से रिलीज हो गया है और इसमें डिस्प्ले भी आ गया है देख सकते हैं तो आप लोग देख लिया है कैसे यह जो इनिवर्सल चाइना बोर्ड है यह आसाने से रिप्यार हो जाएगा बस आपको कुछ नहीं करना है दो यह दोनों दो तीन चीज काम करने से हो जाएगा और वीडियो अच्छा लागा तो कमेंड में जरूर बताएगा ठीक है और आभी तक आपने मेरे चैनल को सस्काइब नहीं किया है तो प्लीज जाके एक बार सस्काइब कर दीजिएगा देखिए रेगुलेटर जो मैंने बत ले लिया है और इसको हम यह से इसको हम यह से कनेट कर दी है देख सकते हैं एक 1.8 वलपर और एक 3.3 वलपर थैंक यू गाइज